प्रिय दर्शकों नमस्कार। चल रहे कोविड महामारी के मद्देनज़र आपसे अनुरोध किया जाता है कि कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन अवश्य करें, जैसे कि मास्क पहनना, नियमित रूप से हाथ धोना, उचित शारीरिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचना। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में सुरक्षा उत्कृष्टता पुरस्कार का मूल्यांकन शुरू। SAIL RSP में कार्मिक और वित्त एवं लेखा विभाग के लिए प्रथम निगरानी लेखा परीक्षा आईएसओ 9001 2015 क्यूएमएस आयोजित। और हमारी आज़ादी का अमृत महोत्सव श्रृंखला में आज का व्यक्तित्व है डॉक्टर दीनानाथ पाठी। अब समाचार विस्तार से। सुरक्षा प्रणालियों को और मजबूत करने और स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से Steel Authority of India Limited SAIL ने इस वर्ष से अपने एकीकृत इस्पात संयंत्रों के बीच एक सुरक्षा उत्कृष्टता पुरस्कार प्रारंभ किया है। पुरस्कार के लिए निर्णायक मंडल के सदस्यों ने 14 फरवरी को राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP का मूल्यांकन शुरू कर दिया है। टीम में पूर्व मुख्य कार्यपालक अधिकारी RSP श्री जीएस प्रसाद, पूर्व निदेशक सुरक्षा DGFASLI Mumbai Shri H Chattopadhyay और मुख्य महाप्रबंधक सुरक्षा एसएसओ श्री एस वशिष्ठ शामिल हैं। दौरा एचआरडीसी के मॉडल रूम से शुरू हुआ, जहां आने वाले गणमान्य व्यक्तियों को प्लांट के लेआउट और उसकी संक्षिप्त जानकारी दी गई। इस मौके पर सेफ्टी फिल्म भी दिखाई गई। इसके बाद टीम ने central fire station, coke oven battery 6, coal chemical department, sintering plant 2 एवं 3, ब्लास्ट फर्नेस 5, steel melting shop 2, safety training hall, वृत्तिगत स्वास्थ्य केंद्र, हॉट स्ट्रिप मिल 2, न्यू प्लेट मिल और प्लेट मिल का दौरा किया। प्रत्येक इकाई में मुख्य महाप्रबंधकों और संबंधित विभागाध्यक्षों द्वारा टीम का स्वागत किया गया और विभिन्न सुरक्षा प्रक्रियाओं के बारे में जानकारी दी गई। संयंत्र के अंदर सुरक्षा व्यवस्था का व्यापक मूल्यांकन करने के साथ साथ टीम ने कर्मचारियों और ठेका श्रमिकों के साथ भी बातचीत की ताकि प्रणालियों की प्रभावशीलता की जांच की जा सके। सुरक्षा प्रशिक्षण कक्ष में टीम को सुरक्षा संस्कृति और प्रथाओं के निर्माण के लिए RSP में किए गए विभिन्न सुरक्षा उपायों के बारे में जानकारी दी गई। दो दिवसीय मूल्यांकन 15 फरवरी 2022 को समाप्त होगा।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र के कार्मिक और वित्त एवं लेखा विभाग के आईएसओ 9001 2015 क्यूएमएस की पहली निगरानी लेखा परीक्षा 10 और 11 फरवरी को आयोजित की गई। कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी ने उद्घाटन और समापन सत्र दोनों की अध्यक्षता की। बैठक में लेखा परीक्षक, विभागाध्यक्ष एवं संबंधित विभागों के वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। समापन सत्र में बोलते हुए श्री शतपथी ने संयंत्र की प्रणालियों और प्रक्रियाओं में सुधार के लिए अपने बहुमूल्य सुझावों और निर्णय के लिए लेखा परीक्षकों को धन्यवाद दिया। उन्होंने लेखा परीक्षकों को आश्वासन दिया कि उठाए गए मुद्दों को तदनुसार निपटाया जाएगा। लेखा परीक्षक ने कर्मी समूह से सहयोग करने के लिए धन्यवाद दिया और आगे सुधार के लिए लेखा परीक्षा के निष्कर्षों पर विस्तार से चर्चा की। लेखा परीक्षा मेसर्स टीयूवी के मुख्य लेखा परीक्षक श्री सुरिंदर कोकचर द्वारा किया गया। लेखा परीक्षा के दायरे में कार्मिक सेवाओं का प्रावधान और यांत्रिक अकाउंट का रखरखाव शामिल था। लेखा परीक्षकों ने RSP, एमआरएम और आंतरिक लेखा परीक्षा रिकॉर्ड मैनुअल और प्रक्रियाओं, विभिन्न कर्मचारी सेवाओं और केंद्रीय रखरखाव, मानव संसाधन प्रबंधन और प्रशिक्षण और वित्त की ओर से परियोजना वित्त और वित्त एवं लेखा का सामान्य रखरखाव शामिल था। कार्यक्रम का संचालन मुख्य महाप्रबंधक बीई एवं आईईडी सुश्री चैताली दास द्वारा किया गया। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के एक हिस्से के रूप में SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा की प्रतिष्ठित हस्तियों पर समाचारों की एक श्रृंखला प्रस्तुत कर रहा है और आज के व्यक्तित्व डॉक्टर दीनानाथ पाठी हैं। वर्ष 1942 में गंजाम जिले के दिग पहाड़ी गांव में जन्मे डॉक्टर पाठी एक व्यावसायिक चित्रकार, ओडिशा के समकालीन कला आंदोलन के अग्रदूत, एक कला इतिहासकार और एक रचनात्मक लेखक थे। खालीकोट कॉलेज से कला में डिग्री हासिल करने के बाद उन्होंने शांति निकेतन से कला इतिहास में पीएचडी की थी और 1967 से 1972 तक केंद्रीय विद्यालय भुवनेश्वर में पेंटिंग सिखाई थी। उन्होंने एक भित्ति चित्रकार के रूप में अपना करियर शुरू किया और फिर वे एक कला शिक्षक बन गए और फिर एक आयोजक के रूप में उभरे और कुछ समय के लिए वे ललित कला अकादमी नई दिल्ली में सचिव का भी पदभार संभाला। उन्हें उनके शोध के साथ साथ पेंटिंग और रचनात्मक लेखन के लिए सम्मानित किया गया। डॉक्टर पाठी ने the temple of Jagannath architecture, sculpture, painting and ritual सहित कई किताबें लिखी। उन्हें उन्नीस सौ बासठ और 1974-75 में ओडिशा ललित कला अकादमी पुरस्कार, उन्नीस सौ तिरानवे में उनकी आत्मकथा दीगा पहडीरा ड्राइंग मास्टर और 2014 में धर्मपद पुरस्कार के लिए ओडिशा साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने 29 अगस्त 2016 को अंतिम सांस ली। इसके साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।